नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे अकेले सत्या धर्म ज्यान चानल में गरुर पुराण में कुछ विशेश नियम बताने जा रही हैं जिने हर महिला को अपने वैवाहिक जीवन पर लागू करना चाहिए ताकि उन्हें पती का संपूर्ण प्रेम एवं सम्मान हासिल हो सके इसमें कोई संदेह नहीं है कि हिंदु ग्रंद एवं शास्त्रों में मनुष्य के जानने योगि काफी जानकारी उलिखित है यदि मनुष्य चाहे तो इस प्रत्तिक जानकारी को अपने जीवन में अमल कर सफलता के कदम चूम सकता है जीवन को सही मार्ग दिखाने से लेकर सुक्षान्ती भी दिलाती है शास्त्रों की ये बाते डौट गरुर पुराण में मृत्यू के पहले और बात की स्थिती के बारे में बताया गया है यह पुराण भगवान विश्णु जी की भक्ती और उनके ज्यान पर आधारित है इसलिए प्रत्तेक व्यक्ति को यह पुराना पढ़ना चाहिए गरुर पुराण में जीवन मरण से संबंधित कई बातों का उल्लेक किया गया है अगर कोई व्यक्ति गरुर पुराण की बातों को अपने जीवन में उतार लेता है तो वह अपने जीवन में अपार सफलता हासल कर सकता है वही महिलाओं के बारे में भी गरुण पुराण में खास बाते बताई गई है नमबर एक गरुण पुराण के मुताबिक एक पत्मी को अपने पती और एक प्रेमी का को अपने प्रेमी से अधिक दिनों तक दूर नहीं रहना चाहिए ऐसा इसलिए क्योंकि जीवन साथी से दूरी महिलाओं को मानसिक रूप से कमजोर बनाती है पती और पत्मी दोनों ही एक दूजे के लिए समर्पित रहते हैं दोनों के लिए यह साथ बेहद महत्वपूर्ण है एक दूसरे से दूर रहना उनके लिए सामाजिक परेशानिया भी उत्पन्न करता है नमबर दो गरुर पुराण में इस बात का उल्लेक किया गया है कि स्त्रियों को ऐसे लोगों के संपर्क या दोस्ती नहीं रखनी चाहिए जिनका चरित्र बुरा हो क्योंकि इन लोगों के बुरे स्वभाव की वज़से इसका असर उनके उपर भी पड़ सकता है इसके अलावा जो पती के विरुद हो ऐसे लोगों के संपर्क में नहीं आना चाहिए जो लोग पती की बुराई या निंदा करते हैं, वैसे लोगों से दूरी बना कर रखने में ही समझदारी है नमबर तीन गरुर पुरार के अनुसार कभी भी दूसरों के घर में ज्यादा समय के लिए नहीं थारना चाहिए क्योंकि अगर पराय घर में कभी भी अधिक देड़ तक थैरा जाए तो इससे वह सम्मान की प्राप्ती नहीं हो सकती जो अपने घर में प्राप्त होती है अपना घर तो अपना ही होता है नमबर चार गरुर पुरार में इस बात का उलेक किया गया है कि जो महिलाएं मीठा बोलती है और सबका भला चाती है वह बहुत गुरी मानी गई है इस तरह के महिलाओं की तरफ पुरुष बहुत जल्दी आकरशित हो जाते है इसके अलावा जो महिलाएं विपरीत परिस्थितियों में भी अपनी वाणी पर नियंत्रन रखती है उन्हें सब जगा सम्मान की प्राप्ती होती है